Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि GB Pant University of Agriculture and Technology, जिसको आप पंतनगर यूनिवर्सिटी के नाम से भी जानते हो, उसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है 2024 के लिए, उसको किस तरीके से फिल करना है, उसका complete step by step process हम लोग जो है डिटेल फॉर्म में जो है देखने वाले हैं। ठीक है, तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक मैं आपको बताऊंगा कि एप्लीकेशन फॉर्म आपने किस तरीके से कंप्लीट करना है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आप किस तरीके से पूरा कर सकते हो, चाहे आपको यूजी कोर्स के लिए करना हो, पीजी कोर्स के लिए करना हो या फिर PhD कोर्स के लिए करना हो। ठीक है, एंड इसमें जो इमेजेस वगैरह आपको अपलोड करनी है, डॉक्यूमेंट्स जो अपलोड करने हैं, वो किस तरीके से आप आसानी से अपलोड कर सकते हो, वो भी मैं आपको इस वीडियो के बीच में बता दूंगा। ठीक है, तो आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म को अपने मोबाइल फोन से ही फिल कर सकते हो, आपको कंप्यूटर वगैरह की भी इतनी नीड नहीं है। ठीक है, और इसमें कोई इतना बहुत ज़्यादा मतलब जो है प्रोसेस इतना ज़्यादा कुछ लंबा नहीं है, इजी इजी सा प्रोसेस है। तो आप अगर पूरी वीडियो देख लोगे तो उसके बाद अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है आसानी से फिल कर पाओगे। लेकिन फिर भी आपको ऐसा लगता है कि आप अगर एप्लीकेशन फॉर्म नहीं फिल कर सकते या कुछ भी लगता है कि आपको प्रॉब्लम आती है, तो आप जो है मेरे को टेलीग्राम पर कॉन्टेक्ट कर सकते हो अगर आपको अपना फॉर्म फिल करवाना है। ठीक है, तो ये है कि आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म लाइक हमारे से भी फिल करवा सकते हो एंड उसके जो चार्जेस रहेंगे रुपीज़ नाइन्टी नाइन रहेंगे। तो उसके लिए जो है आप कांटेक्ट कर सकते हो, टेलीग्राम आईडी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हो। एंड मैं बता दूं कि इसकी जो लास्ट डेट है थर्टीएथ अप्रैल है, तो थर्टी अप्रैल तक जो है आप यहाँ पर पंतनगर यूनिवर्सिटी का फॉर्म फिल कर सकते हो। और बाकी जितनी भी और डिटेल्स होंगी लाइक सीट्स वगैरह कितनी है, syllabus कितना रहेगा, तो ये सारी चीजें हम अपकमिंग वीडियोस में देख लेंगे। पहले भी मैंने कुछ वीडियोस अपलोड करी हैं इसके रिगार्डिंग, तो चाहो तो आप उनको जाकर चैनल पर सर्च कर सकते हो। ठीक है, तो स्टार्ट कर लेते हैं जल्दी से। तो आपको जो है सबसे पहले यहाँ पर जो वेबसाइट जो है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो है G B P U A T dot O R G dot in. ठीक है, तो G B P U A T dot O R G dot in ये आप गूगल सर्च में आप जो है टाइप करोगे जैसे ही, तो वेबसाइट जब ओपन होगी तो आपको कुछ इस तरीके का पेज यहाँ पर दिखाई देगा। ठीक है, तो ये इसकी वेबसाइट है। वैसे वेबसाइट एक और भी है G B P U A T dot A C dot in, लेकिन फिर वहां से आपको डायरेक्टली नहीं मतलब लिंक मिल पाता। तो अगर आप ये वेबसाइट को टाइप करोगे सर्च बॉक्स में जहां से जहां पर आप यूआरएल डालते हो G B P U A T dot O R G dot in, तो आप डायरेक्टली इस पेज पर पहुंच जाओगे जहां से आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अदर स्टेट कैंडिडेट्स भी एलिजिबल रहते हैं, ऑल इंडिया से कोई भी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। बस डिसएडवांटेज ये है कि आपको अगर एग्जाम देना है तो उसके लिए आपको उत्तराखंड आकर एग्जाम देना होगा, अदरवाइज अदर स्टेट के कैंडिडेट्स भी यहाँ पर एलिजिबल हैं पेमेंट सीट्स के लिए। बाकी ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप एक बार ब्रोशर को जरूर रेफर कर लें, ठीक है, ताकि आपके इसके रिगार्डिंग जितने भी डाउट्स हैं वो सभी क्लियर हो जाएं। और बहुत सारे कोर्सेज हैं आपके, अच्छे अच्छे कोर्सेज हैं, तो उनके लिए आप यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो जैसे आप इस पेज पर पहुंचोगे, इस पेज पर आप ऊपर की तरफ देखोगे जो ब्लू कलर का बैनर है उसमें आपको कैंडिडेट न्यू रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन दिखेगा। ठीक है, कैंडिडेट न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे एंड क्लिक करने के बाद न्यू रजिस्ट्रेशन का जो पेज है वो कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है टेन डिजिट्स का, ईमेल आईडी आपको डालनी है स्मॉल लेटर्स में और अपना नेम डालना है। अब यहाँ पर जो कैंडिडेट नेम आप डालोगे कैपिटल लेटर्स में डालना और नेम की स्पेलिंग वगैरह वही होनी चाहिए जो आपकी क्लास टेंथ की मार्कशीट में है, यानी कि क्लास टेंथ की मार्कशीट में जो लिखा है आपका नेम वही एग्जैक्ट होना चाहिए। उसमें अगर सर नेम नहीं लिखा तो आप भी नहीं लिखोगे, ठीक है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ ये भी आपको टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग यहाँ पर एंटर कर देनी है। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि have you ever been student of GBPUAT, तो मतलब क्या आप पंतनगर यूनिवर्सिटी के पहले स्टूडेंट रह चुके हो, मतलब जैसे कुछ बच्चे होते हैं जिन्होंने यूजी कोर्स वगैरह वहीं से किया होता है और पीजी कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे थे, तो अगर आप रह चुके हो जीबी पंत यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट पहले तो आपको यस करना है, अदरवाइज आपको इसमें नो करना है, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछेगा सेलेक्ट प्रोग्राम फॉर अप्लाई, यानी कि आप किस कोर्स के लिए यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हो, यूजी कोर्स के लिए करना चाहते हो, मास्टर्स के लिए करना चाहते हो, पीएचडी के लिए करना चाहते हो, एमसीए के लिए करना चाहते हो, एमबीए के लिए करना चाहते हो, या एमबीए एग्री बिजनेस के लिए करना चाहते हो, या दोनों एमबीए के लिए करना चाहते हो, ठीक है, या फिर पीएचडी मैनेजमेंट के लिए करना चाहते हो। तो जिसके लिए भी आप करना चाहते होगे आप यहाँ पर कोर्स सेलेक्ट कर लोगे। जैसे बीएससी एग्रीकल्चर, बीवीएससी, इन सब के लिए करना है तो यूजी पर आप क्लिक करोगे, तो जितने भी बीएससी कोर्सेज हैं वो आपके यूजी कोर्स के अंडर आएंगे, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछेगा नेक्स्ट कि please select your domicile state, तो डोमिसाइल स्टेट आपसे पूछा जाएगा कि क्या आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है या फिर अदर स्टेट का डोमिसाइल है, तो जो भी कंडीशन आपके ऊपर एप्लीकेबल होगी वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लोगे। उसके बाद नेक्स्ट आपसे पूछेगा, जैसे मान लो अगर किसी ने यूजी कोर्स को सिलेक्ट किया, ठीक है, तो यूजी कोर्स में एक ऑप्शन आता है, मतलब तीन ऑप्शंस आते हैं कि आप कौन से ग्रुप के लिए अप्लाई करना चाहते हो, ठीक है। इसमें ग्रुप वन जो होता है, zero one group PCB candidates के लिए, ग्रुप टू जो है पीसीएम कैंडिडेट्स के लिए, और ग्रुप थ्री जो है पीसीए कैंडिडेट्स के लिए। इसका मतलब क्या है कि अगर आपने अपना क्लास ट्वेल्थ पीसीबी से किया है तो पीसीबी जीरो वन सेलेक्ट करोगे, अगर आपने अपना क्लास ट्वेल्थ पीसीएम ग्रुप से किया है तो पीसीएम जीरो टू सेलेक्ट करोगे, और अगर आपने अपना क्लास ट्वेल्थ जो पीसीए ग्रुप से किया है यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर ग्रुप से किया है तो पीसीए ग्रुप थ्री आप चूज करोगे, ठीक है। तो जो भी आप ग्रुप यहां पर चूज करोगे वही पेपर आपको अपने एग्जाम में देना होगा। अगर आपने पीसीएम ग्रुप चूज किया है तो पीसीएम सब्जेक्ट के आपको पेपर देने होंगे एग्जाम में, अगर पीसीबी का किया है तो पीसीबी के पेपर देने होंगे, और अगर आपने पीसीए ग्रुप सेलेक्ट किया होगा यहाँ पे तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री और एग्रीकल्चर का पेपर यहाँ देना पड़ेगा। तो इतनी डिटेल्स डालने के बाद यहाँ पर एक कैप्चा कोड ग्रीन कलर में लिखकर आ रहा होगा जिसमें कुछ नंबर्स लिखे होंगे, वो नंबर बॉक्स में एंटर कर दोगे एंड उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर दोगे, ठीक है। तो जैसे ही आप सबमिट पर यहाँ क्लिक करोगे आपको एक रजिस्ट्रेशन आईडी और एक पासवर्ड आपको मेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों पर रिसीव हो जाएगा, ठीक है। उसकी मदद से क्या करोगे आप लॉगिन करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना स्टार्ट कर दोगे। तो अब आप यहाँ पर जैसे ही सबमिट करोगे, सबमिट करने के बाद मैसेज रिसीव हो जाएगा, मेल पर भी रिसीव हो जाएगा और आपको एक टेक्स्ट मैसेज भी आ जाएगा जिसमें रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड होगा। तो ऊपर की तरफ देख सकते हो जो यही वाला पेज है, तो सबमिट करने के बाद यही जो आपकी वेबसाइट है इस पर जो ऊपर कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है उस पर आप क्लिक करोगे। अब कैंडिडेट लॉगिन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड एंटर कर देना होगा जो आपको रिसीव हुआ है मेल पर और मैसेज पर, वो आप यहाँ पर डाल दोगे और उसके बाद लॉगिन पर क्लिक कर दोगे।
अब अगर मान लो कोई अपना यूजर आईडी या पासवर्ड कभी फ्यूचर में भूल भी जाता है, उसको लॉगिन करना है, तो नीचे फॉरगॉट यूजर आईडी पासवर्ड का ऑप्शन भी दिया गया है, जिससे आप अपना पासवर्ड दोबारा से रिट्राइव कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड डालने के बाद आप लॉगिन पर क्लिक करोगे। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ रही होगी जो आपने अभी डालकर सबमिट की थी रजिस्ट्रेशन के लिए। उसके बाद नीचे आप देख सकते हो स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म में आपको तीनों चीजों के आगे रेड क्रॉस दिखाएगा। फिल्ड डिटेल्स यानी कि आपने अपनी डिटेल्स अभी तक फिल नहीं करी है, डॉक्यूमेंट्स को अपलोड नहीं करा है और एप्लीकेशन फी आपने पे नहीं करी है। जब आप ये तीनों चीजें कर दोगे तो यहाँ ग्रीन कलर का टिक आ जाएगा, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, ये यहाँ पर इस पेज पर पहुंचने के बाद ऊपर की तरफ देखो कैंडिडेट डिटेल्स के ऊपर जहां पर होम लिखा है, होम के बगल में यूजर एक्टिविटीज करके एक ऑप्शन होगा, ठीक है। तो यूजर एक्टिविटीज पर जब आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको दो तीन तीन चार ऑप्शन दिख जाएंगे। पहला है फिल फॉर्म, दूसरा है पे फीस, तीसरा है प्रिंट फी रिसिप्ट और उसके बाद है लास्ट में प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म। तो सबसे पहले आपको फिल फॉर्म पर, फिल, फिल जो फॉर्म है उस पर आपको क्लिक करना होगा, क्योंकि जब तक आप फॉर्म फिल नहीं करोगे तब तक आप फीस पे नहीं कर पाओगे और जब तक फीस पे नहीं करोगे तब तक आप फी रिसिप्ट को पे, मतलब प्रिंट नहीं कर पाओगे या फिर एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले आपको फिल फॉर्म पर क्लिक कर देना है। तो फिल फॉर्म पर क्लिक करने के बाद आपका फॉर्म कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स एंटर करनी होंगी, ठीक है। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन नंबर ऑटोमेटिकली वहां पर आ रहा होगा, आपका नेम वहां पर आ रहा होगा, फादर्स नेम, मदर्स नेम, ये आप अपनी क्लास की टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर एंटर करोगे, ठीक है। तो फादर नेम और मदर्स नेम कैपिटल लेटर में एंटर कर देना और टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए। उसके बाद है आपको आधार नंबर अपना डालना है, तो आधार नंबर आप अपना आधार कार्ड से देखकर यहाँ पर एंटर करोगे। उसके बाद नेशनलिटी इंडियन हो गया। उसके बाद जेंडर आपसे पूछा जाएगा तो मेल फीमेल जो भी है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लोगे। कैटेगरी यहाँ पर पूछा जाएगा तो कैटेगरी जो भी है आपका जनरल है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, एससी है, एसटी है, जो भी होगा वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लोगे। उसके बाद सब कैटेगरी वगैरह पूछा जाएगा तो वो आप अपने अकॉर्डिंग देख लोगे। और कैटेगरी वेटेज, ठीक है, इसके लिए आपको जो एक बार इन्फॉर्मेशन ब्रोशर जरूर देख लेना चाहिए इसमें, क्योंकि काफी सारे वेटेज होते हैं, जैसे स्पोर्ट्स वेटेज हो गया, ठीक है, रूरल वेटेज हो गया, इस तरीके के अलग अलग वेटेज हैं। तो अगर आपको कुछ नहीं भी समझ आएगा तो प्रोस्पेक्टस में आप ये चीज देख सकते हो, वहां पर सारी इंफॉर्मेशन आपको इसकी मिल जाएगी। उसके बाद रिलीजन आपसे पूछेगा, ठीक है, कि कौन सा रिलीजन है, फिर वो आप सिलेक्ट कर लोगे। फिर फिजिकली डिसेबल्ड आप पूछेगा, ठीक है, तो यस या नो आपको यहाँ पर करना होगा कि पीडब्ल्यूडी कोटा आपके लिए एप्लीकेबल होता है या नहीं होता है। उसके बाद नेक्स्ट आपसे पूछेगा कि आप सन या डॉटर या स्पाउस हो किसी रेगुलर एम्प्लॉय ऑफ यूनिवर्सिटी के, यानी कि GB Pant University में आपके मतलब फादर मदर या कोई भी जो है या आपके हस्बैंड वाइफ जो भी है वो क्या करते हैं वहां पर परमानेंट एम्प्लॉय है। अगर ऐसा है तो आप यहाँ पर यस कर दोगे, अदरवाइज आप नो कर दोगे। फिर आपसे ब्लड ग्रुप पूछेगा आपका कौन सा ब्लड ग्रुप है, ए है, बी है, ए बी है, ओ है, जो भी है। उसके बाद आर एच फैक्टर का मतलब कि पॉजिटिव या नेगेटिव जो भी ब्लड ग्रुप में है आपका वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लोगे।
ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स, जिसमें आपको अपना ईमेल पहले से आपने एंटर कर रही है वो ऑलरेडी मेंशन होकर आ जाएगा, मोबाइल नंबर ऑलरेडी मेंशन होकर आ जाएगा। फिर आपसे व्हाट्सएप नंबर पूछेंगे, वो आप डाल सकते हो, लैंडलाइन नंबर को आप छोड़ सकते हो, ठीक है। और उसके बाद आपसे एड्रेस पूछा जाएगा, तो एड्रेस यहाँ पर आपसे दो एड्रेस पूछे जाएंगे, एक करस्पॉन्डेंस मतलब प्रेजेंट एड्रेस और दूसरा होता है परमानेंट एड्रेस। तो अगर आपको लगता है कि आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वो अलग है परमानेंट एड्रेस है, तो आप दोनों को अलग अलग फिल करोगे। अदरवाइज करस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल करके नीचे एक ऑप्शन दिखेगा, या परमानेंट एड्रेस फिल करके आपको एक ऊपर ऑप्शन दिख रहा होगा सेम एज करस्पॉन्डेंस एड्रेस, उस पर आप क्लिक कर दोगे, ठीक है। मतलब करस्पॉन्डेंट एड्रेस तो आपको फिल करना ही करना है। अगर आपको लगता है कि मेरा करस्पॉन्डेंस या प्रेजेंट एड्रेस परमानेंट एड्रेस जैसा सेम ही है, तो आप ये चेक बॉक्स पर क्लिक कर दोगे और वहां पर एक टिक लगकर आ जाएगा और वो सेम एग्जैक्ट जो है करस्पॉन्डेंट एड्रेस आपका परमानेंट एड्रेस में कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो एड्रेस में आपको क्या क्या डालना है, एड्रेस में आप पहले लोकेशन डालोगे, house number, ward number, colony कौन सी, ये सब चीजें। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट आप डाल दोगे, पिन कोड आप डाल दोगे और स्टेट अपनी चूज कर लोगे, ठीक है। एड्रेस डिटेल्स डालने के बाद जब आप उसको सबमिट करोगे तो यहाँ पर आपको अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालनी होगी, ठीक है। क्वालिफिकेशन डिटेल्स में आपको टेंथ और ट्वेल्थ की डिटेल्स डालनी होगी। अगर आप यूजी के लिए अप्लाई कर रहे हो, अगर आप मास्टर्स के लिए कर रहे हो तो टेंथ और ट्वेल्थ और जो आपका ग्रेजुएशन है उसकी डिटेल डालनी होगी। और पीएचडी के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो टेंथ से लेकर मास्टर्स तक की आपको सारी डिटेल्स यहाँ पर अपडेट करनी होगी। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा होगा कि हाई स्कूल या इक्विवेलेंट क्या की डिटेल्स आपको डालनी है, फिर इंटरमीडिएट की डालनी है, ग्रेजुएशन वाले वो डालेंगे जो मतलब पीएचडी मतलब जो मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और पोस्ट ग्रेजुएशन तक की डिटेल वो लोग डालेंगे जो पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो सारी डिटेल्स आप डाल लोगे कि बोर्ड यूनिवर्सिटी कौन सा था, टेंथ ट्वेल्थ का आपके ग्रेजुएशन का वो सब, पासिंग ईयर कौन सा था, डिवीजन कौन सी आई थी, ठीक है, परसेंटेज के बेसिस पर डिवीजन कौन सी आई थी। उसके बाद मार्क्स डाल दोगे, परसेंटेज डाल दोगे, जो भी है आपका, ठीक है, वो आप यहाँ पर एंटर कर लोगे। इंस्टीट्यूट का नेम क्या है, सब्जेक्ट वगैरह क्या थे, डिग्री कौन सी थी, ये आप एंटर कर लोगे। अगर मान लो कोई 2024 में अपना ट्वेल्थ कंप्लीट करने वाला है तो उसको अपने मार्क्स वगैरह ट्वेल्थ की एंटर करने की कोई भी जरूरत नहीं है, आप उसको खाली छोड़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद इसके नीचे जब आओगे तो आपसे पूछेगा paper group and exam centre. तो paper group and exam centre में आप यहाँ पर देखोगे, ठीक है, paper group and exam centre में यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे जो भी आपने पेपर ग्रुप सिलेक्ट करा होगा वहां पे, जैसे सपोज पीसीबी जीरो वन किया तो उसके बाद आपसे पूछेगा सेलेक्ट क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, यानी कि इस ग्रुप के लिए आपने कौन सा एग्जाम यहाँ पर ट्वेल्थ में दिया हुआ है। तो आपके पास दो ऑप्शन आ जाएंगे कि या तो आपने ट्वेल्थ पीसीबी से करा है या फिर ट्वेल्थ आपने पीसीएमबी से करा है, क्योंकि पीसीएमबी वाले भी पीसीबी ग्रुप के लिए एलिजिबल होंगे, तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लोगे और बाकी अदर कोर्सेज के लिए आपको ऑप्शन दिखा देगा, जो भी आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा वो आप चूज कर लोगे। उसके बाद आपसे यहाँ पर ये पूछेगा कि स्टेटस ऑफ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन। तो जैसे अगर मान लो यूजी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो ट्वेल्थ का कोर्स जो भी आपने सेलेक्ट करा है, पीसीबी पीसीएम जो भी करा होगा, तो उसमें पूछेगा कि आपने वो पास कर लिया या अपीयरिंग हो। तो 2024 में जिसने अपीयर किया है, जिसका रिजल्ट अभी तक नहीं आया, वो अपीयरिंग चूज करेंगे। इसी तरीके से जो मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहा है उनका यूजी का रिजल्ट अगर अभी तक नहीं आया तो वो भी अपीयरिंग चूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद प्लेस ऑप्शन पूछेगा, यानी कि एग्जाम आपको कौन से सिटी में देना है, तो ये ये ऑप्शन है आपके यूजी कोर्सेज के लिए, पीजी के लिए, मास्टर्स के लिए कोर्सेज, मास्टर कोर्सेज के लिए शायद पंतनगर और देहरादून ही आता है। बाकी जाओ तो एक बार इन्फॉर्मेशन ब्रोशर एक बार जरूर देख लेना एग्जाम सिटी के लिए, ठीक है।
और वैसे भी करते टाइम भी देख सकते हो क्योंकि फीस तो आपको लास्ट में ही सबमिट करनी है। तो प्लेस ऑप्शन में आप देख सकते हो अल्मोड़ा है, देहरादून है, ठीक है, हल्द्वानी है, पंतनगर है, पिथौरागढ़ है और ऋषिकेश है और श्रीनगर गढ़वाल है, ठीक है। और उसके बाद प्लेस ऑप्शन टू में आपको कोई दूसरा सेंटर चूज करना होगा, यानी कि दोनों अलग अलग सेंटर आप चूज कर लोगे। मान लो कि पहला वाला नहीं मिलता तो दूसरा वाला मिल जाएगा, लेकिन इन दोनों में से आपको कोई ना कोई सेंटर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर फोटो, सिग्नेचर और लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन आपको जो है यहाँ पर अपलोड करना है। तो फोटो कैसा, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको करना होगा, ठीक है, और सिग्नेचर आपको व्हाइट पेपर पे ऊपर करके उसका फोटो लेके आप अपलोड कर सकते हो। और थंब इंप्रेशन यानी कि लेफ्ट हैंड के अंगूठे का निशान भी आपको एक व्हाइट पेपर पे लेना लेना होगा, उसका फोटो क्लिक करके वो आपको अपलोड कर देना होगा। अब ये तीनों चीजों के अलग अलग साइजेस दिए हुए हैं, जैसे कि फोटोग्राफ जो है वो बीस केबी से पचास केबी तक का होना चाहिए, सिग्नेचर और जो थंब इंप्रेशन है वो दस से लेकर बीस केबी तक का होना चाहिए, ठीक है। अब ये अपलोड करने में हो सकता है आपको प्रॉब्लम आए, ठीक है, तो उसके लिए मैं एक वीडियो को आपको रेफर कर रहा हूं, ठीक है, जिसको मैंने एम्स वाले कैंडिडेट्स को बताया था। तो उस वीडियो का लिंक आप नीचे देख सकते हो, कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा, उस पर जाकर आप क्लिक कर लेना, तो उससे आपको काफी ज्यादा हेल्प मिल जाएगी। अदरवाइज मैं क्या करूंगा, एक अलग से इसके लिए पर्टिकुलरली इस फॉर्म के लिए मैं ये वीडियो बना दूंगा कि आपको ये तीनों चीजें करेक्ट साइज में कैसे अपलोड करनी है, ठीक है। तो जिस वीडियो का मैं लिंक दे रहा हूं उस वीडियो को जब आप देखोगे वहां पर मैक्सिमम साइज मैक्सिमम साइज आपसे पूछा जाता है कि कितना डालना है। तो मैंने वहां पर एम्स वाले फॉर्म के लिए बताया था, वहां पर मैक्सिमम साइज हंड्रेड केबी होता है, लेकिन यहां पर जो मैक्सिमम साइज है, जैसे कि मान लो फोटोग्राफ के लिए पचास केबी है, तो उसमें मैक्सिमम साइज की जगह जब आप फोटो को रिसाइज कर रहे होगे तो पचास की जगह आप फोर्टी फाइव केबी डाल देना। मतलब जहां पर मैंने 95 या 90 के आसपास बताया होगा उसे आप 45 कर देना, यानी कि जो यहां पर मैक्सिमम साइज की आपको वैल्यू दी है उससे तीन या चार केबी आप कम करके उसमें मैक्सिमम साइज की वैल्यू लिख देना और उसके बाद उसको रिसाइज कर देना, ठीक है। और सारी के सारी किसमें होंगे, जेपीजी फॉर्मेट में होंगे। जेपीजी फॉर्मेट में आप डाउनलोड कर सकते हो, वो जो एक वेबसाइट है उसका यूज करके, जिसमें जिसको मैंने वीडियो में अच्छे से बताया, उसको आप देख लेना, आपको सारी चीजें समझ आ जाएंगी। तो उन तीनों फोटोज को आप रीसेट करके या रिसाइज करके अपलोड कर देना, और अपलोड करने के बाद नीचे एक डिक्लेरेशन है उस पर क्लिक कर देना कि आपने जितनी भी इंफॉर्मेशन डाली है बिल्कुल सही डाली है, ठीक है। उसके बाद आप सबमिट कर दोगे। सबमिट करने के बाद फाइनली आपके पास यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो पेमेंट आपको जो यहाँ पर कंप्लीट कर लेनी है, जो भी आपने कैटेगरी चूज करी होगी, जैसे जनरल और ओबीसी के लिए I think twelve hundred है, बाकी S C S T W S के लिए शायद सिक्स हंड्रेड रुपीज है। तो जो भी आपकी फीस है वो आपको वहां पर अमाउंट शो हो जाएगा, और पे नाउ पर क्लिक करके आप जो है पेमेंट पेज पर पहुंच जाओगे। अब पेमेंट पेज पर आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हो, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से, यूपीआई से, ये कुछ ऑप्शंस आपको मिलेंगे। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि क्रेडिट या डेबिट कार्ड से करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। यूपीआई में कई बार पेमेंट जो फेल हो जाता है एंड कई बार अमाउंट भी आपका डिडक्ट हो जाता है एंड काफी टाइम लग जाता है अपडेट होने में। तो क्रेडिट और डेबिट कार्ड से अगर आप करोगे तो बहुत अच्छा सेफ ऑप्शन रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना फॉर्म कंप्लीट कर लोगे, पेमेंट जब आपकी सक्सेसफुल हो जाएगी ऊपर जहां पर यूजर एक्टिविटीज वाला ऑप्शन है उस पर आप क्लिक करोगे और वहां पर प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म का एक ऑप्शन मिलेगा और फी रिसिप्ट भी प्रिंट का जो है, मतलब फी रिसिप्ट प्रिंट करने का भी ऑप्शन मिलेगा। दोनों पर क्लिक करके उनको पीडीएफ फॉर्मेट में सेव करके अपने पास संभाल के रख लेना। आपको एप्लीकेशन फॉर्म की जरूरत अभी नहीं है, जब आपका एडमिशन होगा उस टाइम पर आपको जरूरत होगी। तो इतना काम आप करके रख लोगे और एप्लीकेशन फॉर्म को पीडीएफ फॉर्म में सेव करके अपने पास संभाल के रख लोगे। और जब आपका एडमिट कार्ड आएगा तो इसी तरीके से आप लॉग इन करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके प्रिंट करवा लोगे जब आपको एग्जाम सेंटर पे एग्जाम देने जाना होगा। तो बस इतना ही आपका पूरा प्रोसेस है। I hope सारी चीजें आपको Step By Step अच्छे से क्लियर हो गई हैं। तो अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज आप जरूर इसको लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर सकते हो जो लोग इसका फॉर्म फिल कर रहे हैं। और बाकी अगर आपको लगता है कि आपको फॉर्म मेरे से फिल करवाना है या कुछ भी हेल्प चाहिए तो आप जो मैंने टेलीग्राम आईडी स्टार्टिंग में बताई थी, स्क्रीन पर मैंने जो दी थी, उस पर आप डायरेक्टली मेरे को टेक्स्ट कर सकते हो। But please form related queries के लिए करना, बाकी किसी अदर क्वेरीज के लिए नहीं, ठीक है। और वो भी सिर्फ कि तभी जब आपको फॉर्म फिल करवाना हो तो आप मेरे को डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। बाकी इसके रिगार्डिंग और भी कुछ मैं वीडियोस अपलोड कर दूंगा जिससे आपको इसके रिगार्डिंग हेल्प मिल जाए। Okay, so thank you and have a nice day.